आज हम बनाएंगे matarpaneerkisabji। आप जो होटल और restaurant में matarpaneerkisabji खाते हैं, ये उससे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और अगर आपने इस तरह से एक बार matarpaneerkisabji घर पर बना ली तो आप हमेशा इसी तरह से ही बनाएंगे। और अगर आपके घर में कुछ प्रोग्राम हो, पार्टी हो या फिर मेहमान आए हो, उन्हें भी ये बनाकर खिलाइएगा, सभी को बहुत पसंद आएगी और सभी आपकी बहुत तारीफ़ करेंगे। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का CookingwithMeenaxi में। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं matarpaneerkisabji बनाना। सबसे पहले एक पैन में दो से तीन टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें हम पनीर ऐड करेंगे। पनीर मैंने यहाँ पर ढाई सौ ग्राम लिया है। पनीर को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, लो फ्लेम पर सिर्फ एक मिनट तक ही इसे पकाना है। इसके बाद इसमें आधा टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे, एक पिंच ऑफ हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लें जिससे पनीर में भी अच्छा सा कलर आ जाए। पनीर हल्का सा पक चुका है। अब इसके बाद इसमें हम मटर ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश मटर ली हुई है, ताज़ी जो अभी सीज़न वाली आ रही हैं। और मटर को मैंने पहले ही हल्का सा उबाल लिया है। तो ये देखिए मटर हमारी पक चुकी है। अब गैस की फ्लेम को यहाँ पर हम बंद कर देंगे। अब हम चलते हैं इसकी नेक्स्ट प्रोसेस में। लो फ्लेम पर दो से तीन बड़े चम्मच तेल डालकर इसे अच्छे से गर्म कर लें। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम एक टेबलस्पून जीरा डालेंगे, एक टेबलस्पून राई डालेंगे। तेल का इस्तेमाल मैंने थोड़ा ज़्यादा किया है यहाँ पर, आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं। एक से दो तेज पत्ता डालेंगे, एक से दो टुकड़े दालचीनी के भी डालें, एक बड़ी इलायची भी डालेंगे। इसी के साथ हम थोड़ी सी जावित्री भी डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखें और इन सभी मसालों को कम से कम तीस सेकंड के लिए अच्छे से भुन जाने दें। तीस सेकंड हो चुके हैं और सभी खड़े मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें जो हमने ये जावित्री डाली थी इसे हमें निकाल कर अलग कर देना है, क्योंकि इसका फ्लेवर ऑलरेडी तेल में आ चुका है। इसके बाद इसमें हम दो से तीन बारीक कटे हुए प्याज ऐड करेंगे। प्याज को लगभग एक मिनट तक तेल में अच्छे से भुन जाने के बाद इसमें थोड़े से अदरक के टुकड़े ऐड करेंगे, पाँच से सात लहसुन की कलियां ऐड करेंगे और इन्हें भी प्याज के साथ सेक लेंगे। इसके बाद इसमें जो हमने बड़ी इलायची डाली थी इसके बीज हमें इस तरह से निकाल के इसी में डाल देना है और इसके ऊपर का छिलका हमें अलग कर देना है। और प्याज को पकते हुए लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम तीन से चार बारीक कटे हुए टमाटर को भी ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो रखते हुए टमाटर को भी पाँच से सात मिनट तक पका लीजिए। और आप जब भी matarpaneerkisabji बनाएं तो एकदम लाल वाले टमाटर का ही इस्तेमाल करें, इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। इन्हें पकते हुए पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब इसमें एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए, आधा टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दीजिए, आधा टेबलस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए, दो टेबलस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, आधा टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे और दो टेबलस्पून पनीर सब्जी मसाला ऐड कर दीजिए। इससे matarpaneerkisabji में एकदम होटल और restaurant वाला टेस्ट आएगा। आप किसी भी कंपनी का पनीर सब्जी मसाला इसमें यूज़ कर सकते हैं। इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे कुछ सेकंड के लिए हमें पका लेना है।
मसाले अच्छे से पकने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दें, जिससे ये मसाले जलेंगे नहीं। यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए और इस मिक्सचर को थोड़ा सा ठंडा हो जाने के बाद इसे हमें एक ग्राइंडर जार में निकाल लेना है और इस मिक्सचर का बिल्कुल बारीक पेस्ट बना लीजिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला दूँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब उसी पैन में जो हमने मिक्सचर तैयार किया है उसे डाल दीजिए और आप देख सकते हैं जो प्याज, टमाटर और मसालों का मिक्सचर हमने बनाया था उसका इस तरह से एकदम फाइन पेस्ट बन जाएगा। और जो इसमें जार में भी लगा हुआ थोड़ा सा पेस्ट है उसमें भी हम थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे भी इसमें हम ऐड कर लेंगे। और यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा तेल का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, जो पैन में बचा हुआ तेल था उसी से हमने ग्रेवी को भून लिया है। अब इसके बाद इसमें स्वाद के अनुसार हम नमक ऐड कर देंगे और लो फ्लेम पर ही अभी ग्रेवी को पकाना है। और इस स्टेज पर दो से तीन टेबल स्पून घर के दूध की फ्रेश मलाई ऐड कर दीजिए। मलाई ऐड करने से मटर पनीर की सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और इसे इस तरह हिलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ग्रेवी तो यहाँ पर लगभग पक चुकी है। अब इसमें हम कसूरी मेथी ऐड कर लेते हैं। तो कसूरी मेथी को आप इस तरह से हाथों से मसलते हुए इसमें डालें ताकि जो इसके मोटे-मोटे डंठल हैं वो इसमें ना जा पाएँ। कसूरी मेथी डालने के बाद लगभग इसे 30 सेकंड तक अच्छे से हिलाते हुए पका लें, जिससे सब्जी में इसका फ्लेवर अच्छे से आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो मटर और पनीर पहले से ही हमने हल्के से सौटे करके रखे हुए हैं, इन्हें भी इस ग्रेवी में हमें ऐड कर देना है। इसके बाद मटर और पनीर को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। यहाँ पर मटर हमारी पहले से ही पकी हुई है, इसलिए हमें इसे बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है। और यहाँ पर हम थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया भी ऐड कर लेते हैं। इसके बाद इसे एक मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लीजिए। इससे जो ग्रेवी है वो तेल छोड़ देगी और सब्जी एकदम होटल और Restaurant जैसी दिखने लगेगी। और यहाँ पर गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया है। तो हमने ये जो मटर पनीर की सब्जी बनाई है, ये थिक ग्रेवी वाली मटर पनीर की सब्जी बनाई है। और इस तरह से मटर पनीर की ये सब्जी लगभग तीन से चार लोगों के लिए सफिशियंट है। अगर आप चाहें तो इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो बनकर तैयार है बहुत ही टेस्टी एकदम होटल और Restaurant जैसी मटर पनीर की सब्जी। आप इसे पूरी, पराठे, रोटी, नान, चावल किसी भी चीज़ के साथ खाएंगे, ये खाने में बहुत टेस्टी लगेगी। matarpaneerkisabji की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।